Welcome back to your channel dear student. English का मॉक टेस्ट आ चुका है। आप अपना पेन और एक कॉपी लेकर के रेडी हो जाइए। और जो भी नए कैंडिडेट्स हैं उनको बता दें कि इस टेस्ट का नियम ये है कि आपको करना क्या होता है कि आपको 10 क्वेश्चन यहाँ पर दिए जाते हैं और 1 2 3 क्वेश्चन करके और उनके सामने जो ऑप्शन सही रहता है, मान लीजिए कि बी सही है तो बी लिखेंगे और बी वाले ऑप्शन में क्या दिया है वो चीज़ भी लिखेंगे। दूसरे में मान लीजिए कि सी सही है तो सी लिखेंगे और जो भी उसके सामने ऑप्शन का नाम रहेगा वो लिखेंगे। इसी तरह दसों क्वेश्चन का आंसर लिख करके इसका एक फ़ोटो क्लिक करेंगे और फ़ोटो क्लिक करके आप Instagram पर हमें सेंड कर देंगे। उस हिसाब से हम आपका आंसर चेक करेंगे। जिस प्रकार से आपका रिजल्ट रहेगा वैसा आपकी मेरिट बनाई जाएगी। वहाँ पर ग्रेड दिया जाता है और सभी बच्चों में आपको पता चलता है कि नहीं, मेरा जो तैयारी का प्रिपरेशन का जो मेरा तरीका है, जो मेरा रास्ता है वो सही है या गलत है, मैं कहाँ तक पहुँच चुका हूँ और कहाँ तक अभी पहुँचना बाकी है। यहाँ पर सभी जो क्वेश्चंस होते हैं बिल्कुल एग्ज़ाम ओरिएंटेड होते हैं और वोकेबलरी वाली जो चीज़ इसमें दी जाती है वो बहुत ही बेहतरीन होती है। अगर आप पहले भी कहीं एग्ज़ाम दिए होंगे एयरफोर्स में तो आपको पता चलेगा कि जी हाँ, ये क्वेश्चंस वाकई में इंपॉर्टेंट है। Instagram पर जुड़ने के लिए आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या कि फिर आप सीधे Instagram पे जाके द Sudheer Pandey सर्च करके वहां पर जुड़ सकते हैं। और एक चीज़ और आप देख सकते हैं कि Instagram में अभी ये चीज़ भी पोस्ट किया जाता है, बीच-बीच में क्वेश्चन दिए जाते हैं और उसमें ऑप्शन भी होता है fill in the blank like idiom phrase जैसी चीज़ें कभी कभार वहाँ पे पोस्ट की जाती है। और इस चीज़ को कंटिन्यू करना है क्योंकि वहाँ पर आप थोड़ा सीखते रहेंगे तो बेहतरीन रहेगा। तो जुड़ सकते हैं Instagram पर डेफिनेटली कुछ नॉलेज बढ़ाने के लिए और इसका आंसर भेजने के लिए। चलिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। उम्मीद है कि आप अपना पेन और एक कॉपी लेकर के तैयार हो चुके होंगे। क्वेश्चन में आपको फाइंड the error बताना है। ये इंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है, यहाँ पर इसको पढ़ेंगे। यहाँ पर कह रहा है कि फाइंड the error, आपको यानी कि जिस पार्ट में गलती है उसे बताना है। क्वेश्चन है कि mister Mukesh Bhatnagar our colleague he will attend the meeting on our behalf. तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कलीग की स्पेलिंग आपके एग्जाम में आ चुकी है तो इसका भी ध्यान देंगे, इसको एक बार लिख करके प्रैक्टिस कर लेंगे। बाकी ये क्वेश्चन आपके सामने रुका हुआ है, इसका आंसर आप मिलाइए, आपके लिए थोड़ा सा समय है और आंसर आप मेरे साथ ही साथ करते चलेंगे तो आपके लिए बेहतरीन होगा। क्वेश्चन नंबर वन लिखिए और किस पार्ट में एरर है वो लिखिए, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। चलिए उम्मीद है कि आप अपना आंसर देख चुके होंगे और लिख चुके होंगे। कहीं से भी कोई भी हेल्प मत लीजिएगा, पूरी ईमानदारी के साथ। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने आ गया, इसमें भी फाइंड द एरर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर टू है, जिस पार्ट में एरर होगा उसको बताएंगे। The car usually stands besides the tree, no error. अगर कोई भी पार्ट में एरर नहीं होगा तो नो एरर पर क्लिक करेंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर डी लिखेंगे। और यदि किसी और पार्ट में एरर होगा तो उस पार्ट को लिखेंगे कि इस ऑप्शन में एरर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखने में छोटा है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इस लेवल का क्वेश्चन आपके एग्जाम में एक नहीं एक से कई अधिक बार पूछा जा चुका है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से एक है। अब उम्मीद है कि आप इसको कर चुके होंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। और अगला क्वेश्चन आपके सामने इंस्ट्रक्शन देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि फिल इन द ब्लैंक वाला क्वेश्चन है। यहाँ पर जो अप्रोप्रिएट ऑप्शन है उसको भरना है। क्वेश्चन ये है कि she dash all her money at on shop in the mall. आपके सामने ऑप्शंस हैं इग्नोर्ड, स्पेंड, गिवन, लॉन्ड। क्या हो सकता है? बहुत ईजी है। She dash all her money at one shop in the mall. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उम्मीद है कि आप इसका सही आंसर करेंगे। चलिए लिख चुके होंगे, ज़्यादा समय नहीं मिलेगा आपको। एग्जाम में एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट मिलता है, यानी कि 20 क्वेश्चन के लिए 20 मिनट होता है, लेकिन आपको एक मिनट से भी कम समय देना पड़ेगा। He was not ready dash the promotion, option A for, B in, C of और डी because. देखिए एक मिनट से कम समय एक क्वेश्चन में लगाएंगे तभी आपको पैसेज सॉल्व करने के लिए एक्स्ट्रा दो तीन मिले, मिनट मिलेगा और उसी एक्स्ट्रा दो तीन मिनट में आप पैसेज को पढ़ेंगे और उसका आंसर करेंगे। तो एक मिनट से कम समय आपके एक क्वेश्चन के लिए होता है। मान लीजिए कि फोर्टी सेकेंड होता है एक क्वेश्चन के लिए अगर आप सॉल्व करना चाहें। ये क्वेश्चन काफ़ी ईजी है और पढ़ते ही आप आंसर क्लिक कर चुके होंगे कि कौन सा आंसर सही है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है और यहाँ पर आपको क्या करना है, इंस्ट्रक्शन पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि select the similar in the meaning to the word given. Similar word बताना है यानी कि साइनोनिम बताना है। आपके सामने वर्ड आ चुका है, पर्ज लिखा हुआ है, आर साइलेंट होगा यहाँ पे, पर्ज नहीं बल्कि पर्ज पढ़ेंगे इसको। इसका साइनोनिम क्या हो जाएगा, इवैक्यूएट या कि फिर प्रेशराइज या थ्रस्ट या कि फिर फ्लट, फ्लोट ऑप्शन आपके सामने। और उम्मीद है कि आप इसका सही आंसर कर चुके होंगे। सिमिलर बताना है, साइनोनिम बताना है। क्वेश्चन आसान है, इंपॉर्टेंट है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर आपको जब इंस्ट्रक्शन पढ़ेंगे तो लिखा होगा कि the select the word opposite in the meaning of the word given. देखिए इंस्ट्रक्शन को आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक पढ़ना होगा एग्जाम में, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि बच्चे क्या करते हैं कि साइनोनिम की जगह एंटोनिम बता के चले आते हैं और एंटोनिम की जगह साइनोनिम बता के चले आते हैं। तो इसको जरूर पढ़िएगा। अपोजिट लिखा हुआ है यानी कि उल्टा, यानी कि एंटोनिम बताना है आपको। अल्टरकेशन लिखा हुआ है, इंपॉर्टेंट वर्ड है और ये हम आपको करा भी चुके हैं। यहाँ पर ऑप्शन आपके सामने है, बताइए कौन सा सही हो सकता है, एक्सप्लेनेशन या चैलेंज या कि फिर प्रॉमिस, या सॉरी या कि फिर कंप्रोमाइज या कि फिर ऑपोजिशन, क्या हो सकता है? आपके सामने ऑप्शंस हैं। बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। In the following questions out of four alternative select the alternatives which which expresses the meaning of the idiom and phrase. यहाँ पर इडियम और फ्रेज का आपको मीनिंग बताना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। डंप स्क्वैब, डंप स्क्वैब का मतलब क्या होता है? कंप्लीट फेलियर या कि फिर कंप्लीट नॉलेज या टू मोटिवेट या टू स्क्वेंडर मनी, क्या हो सकता है? आपके सामने ऑप्शंस हैं और आपके पास टाइम भी है, लेकिन टाइम बहुत ही कम है। इसको ध्यान में रखते हुए अगर आपको पता है कि इसका आंसर क्या है तो वो अपने आंसर बुक में लिखिए, अपने रब पर लिखिए, अपने पेन से लिखिए। उम्मीद है कि आप लिख चुके होंगे। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, कह रहा है कि which is the best substitute of the phrase. ये जो फ्रेज है, ये जो वर्ड है, ये जो लाइन दिया हुआ है, जो सेंटेंस दिया हुआ है, इसका बेस्ट सब्स्टिट्यूट बताना है, यानी कि वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से क्वेश्चंस कह सकते हैं। Man behaving more like a woman than as a man, क्या हो सकता है इसका? Option A beeped, option B effeminate और ऑप्शन सी ग्रीगेरियस और ऑप्शन डी इनएलियनेबल। क्या हो सकता है? आपके सामने ऑप्शन है इनएलियनेबल या कि फिर बीप्ड या कि फिर इफेमिनेट या ग्रीगेरियस, क्या हो सकता है? चलिए उम्मीद है कि सही आप कर चुके होंगे। तो अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला है कि select the one which best expresses the same sentence in passive voice. क्या लिखा गया है? She opened the lock. Option आपके सामने है, the lock opened by her, the lock was opened by her या the lock is open by her या the lock is to open by her. ये चारों ऑप्शन है, चारों में से जो भी सही होगा आप बताएंगे अपने आंसर बुक में।
उम्मीद है कि आप इसका सही आंसर लिख चुके होंगे। पैसिव वॉइस सॉल्व करने के लिए बहुत से क्लू होते हैं, बहुत से तरीके होते हैं और बहुत ही ईजी ये क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन आपके सामने नरेशन से आ चुका है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट। क्वेश्चन है, he said to the doctor comma inverted comma how soon will I be able to walk again. Options आपके सामने हैं और इसको भी सॉल्व करने के लिए बहुत से तरीके होते हैं। इसमें कॉमा इन्वर्टेड कामों को देखा जाता है, रिपोर्टिंग वर्ड वर्ब को देखा जाता है, रिपोर्टेड स्पीच को देखा जाता है, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट नो चेंज को देखा जाता है। तो बहुत सी चीज़ें होती हैं और सभी चीज़ों को मिलाकर के यदि देखा जाए तो सही आंसर तक पहुंचा जा सकता है, या एक एक क्लू से एक एक ऑप्शन को एलिमिनेट करके भी आप सही आंसर क्लिक कर सकते हैं। उम्मीद है कि ये आपके सामने 10 क्वेश्चन अब जो पहुंच चुके हैं और इन दसों क्वेश्चंस का आपने सही आंसर लिख चुके होंगे। तो अब क्या करना है, आपको उस लिखे हुए क्वेश्चंस का आपको एक फ़ोटो क्लिक करना है और लिंक डिस्क्रिप्शन में Instagram का वहां पर जा कर के हमें मैसेज सेंड कर देना है उसी Instagram आईडी पर, ताकि हम आपका नंबर बना सकें। बिल्कुल क्लियर लिखिएगा अपना आंसर ताकि हमें बनाने में आसानी हो। और आप चाहें तो 5 एक साइड में और 5 एक साइड में लिखेंगे तो और आसानी होगी हमें बनाने में। अगर किसी भी ऑप्शन में आप लीपा पोती करते हैं, यानी कि ए का ओवर राइटिंग करते हैं, एक ए के ऊपर बी और बी के ऊपर सी और सी के ऊपर डी लिख देते हैं, यदि वो कंफ्यूज क्रिएट करता है तो उसको हम गलत मानते हैं। ठीक है, तो बिल्कुल क्लियरली लिखिएगा, ओवर राइटिंग नहीं होना चाहिए। जो चीज़ एक बार मान लीजिए ए लिख दिए तो ए ही रहे। अब इसी में क्या होता है कि कभी-कभी डी लिखते हैं और उसी में बी बना देते हैं, तो कंफ्यूज होता है कि वाकई में आपने बी पे क्लिक किया है कि डी पे क्लिक किया है। ठीक है, तो बिल्कुल चीज़ें क्लियर रखिएगा और कहीं से भी कोई भी हेल्प मत लीजिएगा, ना कि गूगल से और ना ही अपने किसी भी पिछले नोटबुक से या ना नहीं किसी ग्रामर की बुक से, बल्कि पूरे ईमानदारी के साथ आप चीज़ें करिएगा। तो इसका रिजल्ट नेक्स्ट मॉर्निंग आपको मिलेगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।